Hi, good morning all of you. आज Geography class 10 Geography का lesson third waterresources, waterresources के बारे में आज हम लोग पढ़ने जा रहा है। हमें मालूम है हमारी अर्थ को हम लोग एक वाटरी प्लानट कहते हैं। वाटरी प्लानट नहीं तो ब्लू प्लानट कहते हैं। इसके कारण क्या है कि हमारी अर्थ की, अ, 70% भी वाटर है। मीन्स हमारी अर्थ की सरफेस में जो 70% वाटर होता है, मतलब हम लोग कहते हैं कि हमारे अर्थ की 1/3 of the part covered with water है। 1/3 ऑफ द पार्ट मीन्स 70% भी वाटर है, इसलिए हमारे अर्थ को वाटरी प्लानट कहते हैं। और ये 70% में, अ, मीन्स हमें मालूम है हमारी अर्थ को, अ, जीवन होता है। मीन्स ये अर्थ को एक यूनिक प्लानट बनाया जाता है, मीन्स कहा जाता है। इसके कारण जो अर्थ में वाटर पाया जाता है और मतलब जीवन का एक मेन रीज़न, मीन्स अर्थ में जीवन होने का एक मेन रीज़न वाटर है। तब ये वाटर को हमारे सबसे इम्पोर्टेंट एक रिसोर्स कह सकते हैं और ये वाटर हम लोग कहते हैं। लेकिन आज हमारी, अ, अर्थ में ये waterresources हैं, ये वाटर की प्रॉब्लम क्या क्या है, मीन्स वाटर की रिलेटेड प्रॉब्लम क्या है, और आज हम लोग मीन्स हमारे, अ, वर्ल्ड फेस करने वाले समस्या क्या है, इसके बारे में हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग ऑलरेडी बताएँ हमारे अर्थ 70% अर्थ में 70% वाटर पाया जाता है, लेकिन, अ, ये 70% वाटर है, लेकिन, अ, आज भी हमारे, अ, अर्थ में मीन्स बहुत जगह में पानी की समस्या आ जाता है। क्यों? मीन्स हम लोग का है कि इतनी सारी पानी है, लेकिन फिर पानी पीने के लिए नहीं तो लोगों को पानी यूज़ करने में समस्या आती है। हम लोग पेपर, न्यूज़पेपर में सब देखते हैं कि लोग, अम, बहुत लंबे क्यू में खड़े हो जाता है पानी के लिए, और जो पानी वाली गाड़ी आ जाता है तो उसके लिए ज-, अ, कभी-कभी झगड़ा हो जाता है पानी भरने के लिए। ऐसे ऐसे बहुत सा-, न्यूज़ भी हम लोग देखते हैं। इस क्यों ऐसा हो रहा है, नहीं तो इसकी रीज़न क्या है, तो मैं देखते हैं इसकी रीज़न क्या है। हम लोग अभी बो-, बोले हैं कि हमारी अर्थ में 70% जो वाटर है, लेकिन इतनी सारी पानी है तो फिर पा-, ये समस्या कहाँ से आ रहा है। यही होता है, सेवन, 70% पानी है, लेकिन इस 70% पानी में भी नाइन्टी, नाइन्टी सेवन परसेंटेज भी साल्टी वाटर है। 97 परसेंटेज वाटर भी साल्टी वाटर है, मीन्स नमकीन पानी है। ये तो पी नहीं सकते हैं, नहीं तो हमें अपनी घर की ज़रूरत के लिए, खाना बनाने के लिए, नहीं तो नहाने के लिए, ये जो इरिगेशन के लिए, ऐसे कोई भी यूज़ के लिए इसको हमें यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए हमारे लिए यही समस्या हो जाता है। फिर कितना परसेंटेज हमारे लिए बचता है? केवल थ्री परसेंटेज पानी फ्रेश वाटर है, हमें यूज़ करने लायक ये थ्री परसेंटेज फ्रेश वाटर है। लेकिन उसमें भी एक प्रॉब्लम है, ये थ्री परसेंटेज है लेकिन थ्री परसेंटेज भी हमको यूज़ करने के लिए नहीं मिल रहा है। कारण क्या है? ये थ्री परसेंटेज में इसमें मीन्स हमें केवल वन परसेंटेज पानी यूज़ करने के लिए मिल रहा है। इसकी मतलब ये फ्रेश वाटर जैसे हमारे लिए अवेलेबल है। कारण इसमें का आ, इस two third means two third of the पानी इसमें का बाकी ये दो भाग जो इसमें तीन बच्चे तीन परसेंटेज केवल बचा है, ये तीन परसेंटेज में केवल एक परसेंटेज हमारे लिए है, बाकी दो परसेंटेज कहाँ है? ग्लेशियर जैसे मीन्स आइस जैसे हैं, मीन्स बर्फ जैसे जमा है। जैसे हमारे एंटार्क्टिक रीजन में, आर्टिक और अंटार्कटिक रीजन में भी, और ग्रीनलैंड में, और इस इसके बाद जो बड़ी ऊंचे ऊंचे पहाड़ के ऊपर बर्फ़ जैसे जमा है, और ये पानी हमें पानी जैसे नहीं यूज़ कर सकता है, मतलब ये तो आइस जैसे हैं। फिर केवल एक परसेंटेज पानी जो है हमारे लिए फ्रेश वाटर जैसे अवेलेबल है, जो हमारी नदी में, आ, लेक में, मतलब झील में, और ये वेल में, ट्यूबवेल जैसे, मतलब ट्यूबवेल जैसे ये सब अंडरग्राउंड वाटर है। मतलब ये अंडरग्राउंड वाटर और जो एक परसेंटेज हमारे लिए मिलता है, एक परसेंटेज पानी हमारे लिए, मतलब एक बहुत बड़ा टंकी है, वो टंकी भर के पानी है, लेकिन हमारे लिए पीने के लिए बस एक चम्मच नहीं तो एक गिलास पानी मिल रहा है, बाकी हमारे यूज़ करने लायक नहीं है। यही होता है। तब इसका यही रीज़न है हमारे लिए, कभी यही कारण है कि हमारे देश में भी नहीं तो कहीं भी यही से पानी की शॉर्टेज होता है, मतलब पानी की कमी आ जाता है। और ऐसे हम लोगों का है कि हमारी अर्थ में है ये वन परसेंटेज पानी है, ग्राउंड वाटर है, मीन्स हमारे ज़मीन के नीचे से जो फ्रेश वाटर मिलता है, वेल से, ट्यूबवेल से और नदी से, ये सब ग्राउंड वाटर हमको मिलता है। तो यही ग्राउंड वाटर हमारे लिए यूज़ करने लायक है।
और ये ग्राउंड वाटर हमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ग्राउंड वाटर मीन्स जो गर्मी की सीज़न आ जाते हैं तो कुछ एरिया में ये पानी कुआँ की नहीं तो वेल्स और ट्यूबवेल्स का भी पानी सूख जाता है, मतलब नहीं मिलता है। फिर इसका रीज़न क्या है? मीन्स हम लोग कहें कि ये ग्राउंड वाटर जो होता है, अंडरग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर को मीन्स अंडरग्राउंड वाटर मीन्स ज़मीन के नीचे जो पानी स्टोर किया गया है उसी को हम लोग अंडरग्राउंड वाटर कहते हैं। मीन्स इसको वाटर टेबल कहा जाता है। अगर हमारे लिए जो ये प्रॉब्लम हमें प्लेन एरिया में रहने वाले को समझ में नहीं आता है, क्योंकि हम लोग समुंदर के बराबर रहते हैं, जैसे समुंदर है उसके बराबर रहते हैं, इसलिए यहाँ जितनी पानी है उसकी बराबर हमारे लिए पानी यहाँ पे अवेलेबल है। लेकिन हिली रीजन में रहने वाले हैं तो ये वाटर टेबल थोड़ा सा ऊंचा होगा, बस उतनी ऊंचा नहीं होता है। और उस इसलिए हिली रीजन में है तो वेल नहीं तो ट्यूबवेल बनाना है तो बहुत बहुत गहरा बनाना पड़ता है। और ये यहाँ जो हम लोग जितना पानी यूज़ निकालेगा उसके अनुसार यहाँ पे भी ये पानी की टेबल मीन्स वाटर टेबल नीचे होते रहता है। तब यही प्रॉब्लम आ जाता है हिली रीजन में रहने वाले को, जो गर्मी की सीज़न आ जाते हैं तो पानी नहीं मिल पाते हैं उन लोगों को, जो ग्राउंड वाटर नीचे चला जा रहा है, इसलिए पानी फिर एक्सेसिबल नहीं होगा। फिर जो पानी जब आएगा बारिश होने के बाद ऑटोमेटिक ये ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो जाता है तो पानी ऊपर होता है। तब हमें मालूम है यही सब, यही पानी को हम लोग एक रिन्यूएबल RESOURCES कह सकते हैं। Renewable resources, renewable resources means renew कर सकते हैं, मतलब जितना भी यूज़ करेगा तो ख़त्म नहीं होता है, ऐसा रिसोर्स को हम लोग रिन्यूएबल रिसोर्स कहते हैं। ये वाटर एक रिन्यूएबल RESOURCES है, क्योंकि हम लोग जितना भी निकाले हैं लेकिन ये तो पानी कभी ख़त्म नहीं होता है। जो बारिश की समय आ जाता है तो समुद्र की पानी ऐसे समुद्र से ये बर्फ़ बादल बन जाता है, बादल बन करके वो बादल से बारिश आ जाएगा, वही पानी नदी में चले जाएगा, समुद्र में पहुंच जाता है। फिर यही एक प्रोसेसिंग चलते रहता है, इसी प्रोसेस को हम लोग वाटर साइकिल कहते हैं। मीन्स ये वाटर साइकिल के कारण से पानी को हम लोग वाटर को रिन्यूएबल RESOURCES कहते हैं। और ये इसी कारण से हमेशा ग्राउंड वाटर रिचार्ज होते रहता है और ग्राउंड वाटर रिचार्ज होते रहता है, यही प्रोसेस हमेशा कंटिन्यू रहते हैं, मीन्स ये चलते रहता है, इसलिए हम लोग इसको वाटर साइकिल कहते हैं। नहीं, यही प्रॉब्लम आज हम लोग फेस करने वाले एक बहुत बड़े प्रॉब्लम ऑलरेडी हम लोग को बोले कि कुछ एरिया में पानी की कमी होता है, कभी-कभी पानी नहीं मिलता है, इसका रीज़न क्या है, नहीं तो क्या होता है।
नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं water scarcity. Water scarcity means shortage of water है, shortage of water. Actually water scarcity means shortage of water होता है, जो पानी की कमी आ जाता है, नहीं तो पानी नहीं मिलता है, उस स्थिति को हम लोग, अ, वाटर स्कर्सिटी कहते हैं। ये वाटर स्कर्सिटी का रीज़न क्या क्या है? ये वाटर नहीं mean actually what are the causes of water scarcity. Water scarcity का कॉजेस क्या क्या है, नहीं तो रीज़न क्या है। और इसके रीज़न, दो रीज़न हमें बता सकते हैं। First over exploitation, first over exploitation and unequal access, यही दो रीजन होता है, over exploitation and unequal access. क्या है ओवर एक्सप्लॉयटेशन और नहीं तो ओवर एक्सप्लॉयटेशन कैसे होता है, और इसके बारे में हम लोग देखते हैं। ये पानी मीन्स फर्स्ट रीजन हम लोग देखते हैं ओवर एक्सप्लॉयटेशन कैसे हो रहा है। ओवर एक्सप्लॉयटेशन के बारे में देखते हैं फर्स्ट वाला। ओवर एक्सप्लॉयटेशन होने के लिए कुछ रीजंस होता है, नहीं तो अलग-अलग कारण है। ये कारण क्या है? फर्स्ट हम लोगों का है कि ओवर पॉपुलेशन होता है, ओवर पॉपुलेशन नहीं तो पॉपुलेशन ग्रोथ, ओवर पॉपुलेशन से होता है। पॉपुलेशन बढ़ते हैं तो उसके अनुसार लोगों का ज़रूरत भी बढ़ता है, क्योंकि जितनी पॉपुलेशन बढ़ेगा उसके अनुसार सब लोगों के लिए पानी पीने के लिए चाहिए, खाना बनाने के लिए चाहिए, उन लोगों को, अम, घर की जो काम के लिए, साफ़ सफाई के लिए, सब कुछ के लिए पानी बढ़ जाए, ज़्यादा चाहिए। तो अगर पॉपुलेशन बढ़ेगा तो उसके अनुसार पानी की ज़रूरत भी बढ़ता है। और दूसरी एक रीज़न है, अगर पॉपुलेशन बढ़ता है, पॉपुलेशन बढ़ गया है, पॉपुलेशन बढ़ गया है तो उसके अनुसार इन लोगों को जो फूड की नीड भी ज़्यादा हो जाता है। फूड की नीड ज़्यादा हो जाएगा मीन्स फूड की डिमांड बढ़ जाते हैं। जो जितनी पॉपुलेशन हो जो बढ़ेगा उसके अनुसार फूड की नीड भी बढ़ेगा। अगर हमें मालूम है पॉपुलेशन जो बढ़ते जाएगा तो उसके अनुसार फूड जितना ज़रूरी है उतना ज़्यादा प्रोड्यूस करना पड़ेगा। जो ज़्यादा फूड प्रोड्यूस करने के लिए हम लोगों को ज़्यादा वाटर यूज़ करना पड़ता है। इसका मतलब जो खेत के लिए नहीं तो इरिगेशन के लिए ज़्यादा पानी यूज़ करके, इसका मतलब पहले समय में हम लोग एक टाइम खेती करते थे, उससे हमारी काम चलता था, लेकिन अगर पॉपुलेशन बढ़ जाता तो ज़मीन पहले जितना था उतना ही अभी भी है।
लेकिन उतनी कम ज़मीन से हमें दो गुना प्रोडक्शन चाहिए, प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो उस कारण से क्या है, हम लोग जो माना पानी जो सीज़न में नहीं मिलता है तो उसी से इरिगेशन करके मीन्स सिंचाई करके, नहीं तो खेत में पानी देते हुए माना खेती करने के मीन्स एग्री एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी के लिए हम लोग मेहनत करेंगे, तब उसके लिए जो ज़्यादा हम लोग पानी यूज़ करेंगे तो वही एक सेकंड रीज़न होता है इरिगेशन। जैसे हमें प्रोड्यूस प्रोडक्शन ज़्यादा करना चाहिए मीन्स पॉपुलेशन के अनुसार जो फूड प्रोड्यूस ज़्यादा चाहिए, तो उसके अनुसार हम लोग जो food producing means agricultural activity बढ़ा देते हैं, उसके अनुसार हमें पानी की डिमांड भी ज़्यादा होना पड़ता है। और इसमें एक रीज़न है, आप लोग देखते हैं, आ, हम लोग प्रचार में सब देखते हैं, पंप सेट की मीन्स मोटर यूज़ करके, मोटर यूज़ करिए किसान तो फुल टाइम मीन्स एक सीज़न में, दो सीज़न में, तीन सीज़न में भी खेती कर रहा है, वैसे प्रचार देता है। वही ये एक एग्जाम्पल है, क्योंकि ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए क्या है, हम लोग ज़मीन से मीन्स ग्राउंड वाटर को ज़्यादा निकाल दे रहा है, मीन्स सब लोग किसान अपने अपने खेत में ट्यूबवेल बना दे रहा है और उसके बाद मोटर लगाएंगे और मोटर लगा करके पानी अपने खेत के लिए यूज़ करके दो बार तीन बार की खेती कराएंगे। तो उसके अनुसार क्या होगा, ये ग्राउंड वाटर को हम लोग खींच के ओवर यूज़ कर रहा है, ओवर एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, और यही एक रीज़न होता है <clears throat> ओवर एक्सप्लॉइटेशन। इसी तरह ओवर एक्सप्लॉइटेशन होता है। और नेक्स्ट तीसरा एक रीज़न है अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन मीन्स जो अर्बन टाउन माने अर्बन मीन्स हम लोग कहते हैं कि जो शहर हो जाता है, मीन्स शहर की लाइफस्टाइल के अनुसार हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत आ जाता है। जो शहर की मीन्स टाउन एरिया की लाइफस्टाइल के अनुसार मतलब हमें मालूम है सारे घर में सब लोग अपने अपना ट्यूबवेल बना लगाएंगे और इसके बाद मोटर लगाएंगे, अपने घर के लिए पानी अपनी टंकी में भरेंगे और उसी से यूज़ करेंगे। और सारे घर में होगा यूरोपियन टॉयलेट और उसके अनुसार वॉशिंग मशीन, ऐसे सारे सुविधा मीन्स हमें मालूम है नहाने के लिए शावर हो गया है, कुछ लोग जो क्या बोलते हैं, कुछ लोग मतलब जो टाउन में रहने वाले हैं तो उन लोगों का लाइफस्टाइल भी कुछ अलग होता है, मीन्स वो लोग सारे सुविधा अपने घर में चाहते हैं। जैसे सब अपने अपने घर में मोटर लगाएंगे, मोटर लगाकर अपने टंकी में पानी पानी भरेंगे और अपने घर के लिए सारे काम उसी से ही होगा। और इसका मतलब क्या हो गया है कि वॉशिंग मशीन यूज़ कर यूज़ करेगा, यूरोपियन टॉयलेट यूज़ करेगा और ये बाथ टब यूज़ करेगा। ऐसा सारे जो नया सुविधा आ जाते हैं तो उसके अनुसार पानी को यूज़ होते जा रहा है। मीन्स अर्बन लाइफस्टाइल भी ओवर एक्सप्लॉइटेशन का एक रीज़न हो जाता है। और अर्बन लाइफस्टाइल अर्बनाइजेशन कह सकते हैं, अर्बनाइजेशन। और फोर्थ रीज़न है इंडस्ट्रियलाइजेशन। फोर्थ रीज़न है इंडस्ट्रियलाइजेशन। मीन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन से मीन्स हमें इंडस्ट्री जितना ज़्यादा ज़्यादा इंडस्ट्री लगाएंगे उसके अनुसार इंडस्ट्री के लिए भी बहुत सारे पानी की ज़रूरत है। मीन्स रॉ मटेरियल को साफ़ करने के लिए और कुछ आ, सबसे ज़्यादा ये इंडस्ट्री लगाएगा तो उसके लिए पावर सप्लाई चाहिए। ये पावर सप्लाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग वाटर को ही डिपेंड करते हैं। हो सकता है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, नहीं तो थर्मल पावर प्लांट लगाते हैं। ये दोनों रीज़न से ही इंडस्ट्रियलाइजेशन भी पानी की जो ओवर एक्सप्लॉइटेशन होने का एक बहुत बड़ा रीज़न है। और इसकी एक डीमेरिट भी है, एक और है हमें मालूम है जो इंडस्ट्रियलाइजेशन का एक रिजल्ट है, ये लोग वेस्ट वाटर को फ्रेश वाटर स्रोत जो होता है उसी में डंपिंग करते हैं। मीन्स जो इंडस्ट्री है अपना वेस्ट है, वेस्ट प्रोडक्ट है, वेस्ट वाटर हो, वो सब आसपास की नदी में गिरा देते हैं और उसी से वो जो फ्रेश वाटर था वो भी ख़राब हो जाता है। और ये भी एक समस्या है इसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन का। और ये इंडस्ट्रियलाइजेशन ये जो ओवर एक्सप्लॉइटेशन का एक अच्छा एग्जाम्पल, मीन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन द्वारा भी पानी की ओवर एक्सप्लॉइटेशन होता है। और नेक्स्ट रीज़न है power production. Power production means electricity generate करने के लिए हम लोग वाटर यूज़ करता है, मीन्स ओवर पानी एक्सप्लॉइट कर देते हैं। और जो रीजन में मीन्स हिली एरिया में है तो डैम बना करके हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन जैसे हमारी यहाँ की जैसे प्लेन एरिया में है तो डैम प्रोड्यूस कर डैम बना करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना उतना सिंपल काम नहीं है। तब यहीं पे इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन थर्मल पावर प्लांट के द्वारा होता है। हमें मालूम है थर्मल पावर प्लांट मीन्स पानी नीचे जो नीचे से जो पानी को कलेक्ट करके उसी पानी को उबाल देते हैं, उबाल कर उसी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, मतलब भाप भाप के द्वारा इवापोरेट करके। तो उसके लिए भी हमें पानी चाहिए। तब यही ये सब over irrigation sorry over exploitation की कारण है। मीन्स ओवर पॉपुलेशन है, ओवर पॉपुलेशन होता है तो पॉपुलेशन बढ़ जाने के अनुसार लोगों को ज़रूरत बढ़ जाता है। Means daily usage of water की डेली यूसेज बढ़ जाता है। नेक्स्ट है इरिगेशन। इरिगेशन मीन्स पॉपुलेशन बढ़ेगा तो उसके अनुसार फूड ज़रूरत हो जाता है, मीन्स डिमांड बढ़ जाता है, तो एक्स्ट्रा इनकम नहीं तो एक्स्ट्रा फूड प्रोडक्शन के लिए हम लोग ओवर एक्सप्लॉइटेशन करते हैं पानी का। और नेक्स्ट है urbanisation. Urbanisation means urban lifestyle, ये पानी की ओवर एक्सप्लॉइटेशन का एक रीज़न हो जाता है। और इसके बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्री हमारे लिए जो बहुत बड़े वाटर का एक एक्सप्लॉइटेशन का रीज़न है। और नेक्स्ट है पावर प्रोडक्शन। पावर प्रोडक्शन के लिए भी पानी ओवर एक्सप्लॉइट। नेक्स्ट हमारे टॉपिक है मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट। मीन्स हम लोग कहें कि ये वाटर स्केर्सिटी हमारे लिए एक बहुत बड़े प्रॉब्लम है, तब ये प्रॉब्लम हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, उसके लिए एक प्लान है यही multipurpose project. Multipurpose project means जो न-, जैसे उसकी नाम है मल्टीपर्पस मीन्स अलग-अलग लक्ष्य के लिए, अलग-अलग पर्पस के लिए जो प्रोजेक्ट तैयार करता है तो उसको मल्टीपर्पस रिवर प्रोजेक्ट कह सकते हैं। मल्टीपर्पस रिवर प्रोजेक्ट मीन्स इसकी, अ, मीनिंग यही होता है, हम लोग नदी में जो डैम बना करके पानी को रुका जाएगा, मीन्स स्टोर किया जाएगा, उसी प्रोजेक्ट को हम लोग मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट कहते हैं। जैसे ये तो बहुत पुराने ज़माने से ही ये सब होता था, हमें मा-, मालूम है बीसी में मीन्स चंद्रगुप्त मौर्य के समय से लेकर के यही डैम, उम, बनाया जाता था। मीन्स उसी समय लोगों को अपनी, अ, खेत की ज़रूरत के लिए खेती में पानी, अ, माने जा-, देने के लिए जो चंद्रगुप्त मौर्य के समय से डैम बनाता था हमारे भारत में। उसी तरह जो इला-, इलाहाबाद में, उम, श्रृंगारवेरपुरा मीन्स श्रृंगारवेरपुरा नाम का एक नियर इलाहाबाद में, अ, इलाहाबाद के पास श्रृंगवेरपुरा नाम का एक जगह में भी फर्स्ट, अम, सेंचुरी में डैम बनाया जाता था। और डैम बना करके जो कनाल के द्वारा गंगा जो, गंगा जी के पानी को खेत में पहुंचाया जाता था। और ये सब पुराने ज़माने से जो ये प्रोजेक्ट चालू है, लेकिन आज हम लोग डैम बनाया जाता है ये मल्टीपर्पस के लिए। मल्टीपर्पस मीन्स अलग-अलग लक्ष्य के लिए, अ, डैम बनाया जाता है।
मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मीन्स ये अलग अलग प्रोजेक्ट नहीं तो पर्पस क्या क्या है देखते हैं। फर्स्ट देखिए यहाँ पे देखिएगा मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट कौन कौन सी पर्पस के लिए बनाया जाता है। फर्स्ट वन इरिगेशन है। इरिगेशन मीन्स खेत के लिए पानी की व्यवस्था बनाने के लिए ही मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मीन्स डैम बना करके नदी की पानी को एक रिजर्वोयर जैसे मीन्स एक तालाब जैसे पानी को स्टोर कर देते हैं और उसी को हम लोग रिजर्वोयर कहते हैं। मतलब जहाँ डैम बनाया है वो डैम बना करके वो डैम की पानी को स्टोर किया है, रुका गया है, उसी पानी को रिजर्वोयर कहते हैं। जैसे रिजर्वोयर में पानी भर देते हैं जो बारिश की सीज़न में, और इसके बाद बारिश सब खत्म हो जाएगा तो इसी पानी को खेत के लिए यूज़ किया जाता है। तो next electricity production, electricity produce करने के लिए मीन्स पानी के द्वारा, मीन्स पानी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं तो इसको हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। और ये हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी की प्रोडक्शन के लिए भी डैम बनाया जाता है। और नेक्स्ट थर्ड है water supply for domestic and industry. और डोमेस्टिक यूज़ के लिए और इंडस्ट्री के लिए पानी सप्लाई करने के लिए भी जैसे डैम बनाया जाता है। और इसके बाद मीन्स डैम की पानी को यूज़ करते हैं। और फोर्थ है तो फ्लड कंट्रोल, मीन्स जैसे बारिश के समय में बहुत ज़्यादा पानी आ जाता है तो वो बाढ़ होने से बचाने के लिए पानी को स्टोर कर सकते हैं। उसी तरह फ्लड कंट्रोल करने के लिए भी डैम यूज़ करते हैं। और इसके बाद फिफ्थ रीज़न है inland navigation. Inland navigation means जैसे ट्रांसपोर्ट के लिए, वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए भी यही रिसर्व डैम की पानी नहीं तो रिजर्वोयर की पानी हमें हेल्प करते हैं। और नेक्स्ट सिक्स्थ पर्पस यही होता है कि fish breeding. Fish breeding means वो जो वाटर रिजर्वोयर है, जो तालाब जैसे पानी हम लोग को स्टोर किया गया है और उस पर फिश ब्रीडिंग कर सकते हैं, मीन्स मछली पाल सकते हैं। और इसके बाद सेवेंथ पर्पस हो जाता है रिक्रिएशन। रिक्रिएशन मीन्स उसमें लोगों को क्या रिक्रिएशन मीन्स जैसे अपना एन्जॉयमेंट के लिए, एन्जॉयमेंट के लिए मीन्स जैसे नाव चलाते हैं और बच्चों को और लोगों को घूमने लायक जगह हो जाता है। और ये सब मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट की उद्देश्य होता है, लक्ष्य होता है। तो इतनी प्रोजेक्ट नहीं तो इतनी पर्पस के लिए ही मीन्स एक से अधिक पर्पस के लिए हम लोग एक प्रोजेक्ट तैयार करते हैं और इस कारण से इसको हम लोग मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट कहते हैं। और इस तरह मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट इंडिया में बहुत सारा मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट होता है।
हमारे तहरी डैम है, सरदार सरोवर सरोवर डैम है और गोविंद सागर, ऐसे बहुत सारे मीन्स हीराकुड डैम है, ऐसे हमारे इंडिया में बहुत सारे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट हैं। और आप लोग ये मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट के एक माप है उसी में आ, वो अच्छे से देखिएगा हमारे इंडिया में मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट कहाँ कौन सी स्टेट में होता है और उसकी नाम क्या है। मतलब यही तो इम्पोर्टेंट है, एग्ज़ाम में आएगा मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट के बारे में ज़रूर आएगा और वो माप में आप लोग इसको देख लीजिएगा। और यही हमारे रिक्रिए इतनी लक्ष्य होता है, मीन्स मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट क्या है और उसकी पर्पस क्या क्या है, नहीं तो विच पर्पस यही है जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट मीन्स कौन कौन सी उद्देश्य के लिए होता है। नहीं एक क्वेश्चन इसमें से आ सकते हैं, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को डीमेरिट क्या है, नहीं तो लोगों ने मीन्स गांव में रहने वाले, नहीं तो जो प्रोजेक्ट आता है उसके आसपास में रहने वाले लोगों ने इसको ओपोज करते हैं। विलेजर्स मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को अपोज करता है, इसकी कारण क्या है, ये भी एक क्वेश्चन है, हम लोग देखते हैं इसकी रीज़न क्या है। Next demerits of multipurpose project, नहीं तो multipurpose project are often opposed by the villagers और एनवायरमेंटलिस्ट। मीन्स आज हमारे uh, या इस तरह मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट आने के लिए बहुत लोग अपोज करता है, इसके रीज़न क्या है और किस कारण से नहीं तो इस तरह अपोजिशन हो रहा है। देखिएगा फर्स्ट इसकी कुछ रीज़न होता है। First affect the natural flow of what river. First ये तो रिवर की नेचुरल फ्लो को अफेक्ट कर देते हैं, मीन्स हम लोग डैम बनाते हैं तो नेचुरल फ्लो को बंद कर दे रहा है, रुक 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 के मतलब उसी पानी को वहाँ पे स्टॉप कर दे रहा है। जो डैम बनेगा उसकी जो रिवर फ्लो होता है, जो बाकी वहाँ के लोगों को पानी की अवेलेबिलिटी उसके अनुसार कम हो जाता है, यही एक प्रॉब्लम है। और दूसरी बात है, दूसरे रीज़न है excessive sedimentation. Excessive sedimentation means जैसे डैम बनाए जाते हैं, बनाते हैं तो जो रिवर की फ्लो बंद हो जाता है, बंद हो जाता है तो जितनी सेडिमेंट्स रिवर जो लेकर आया है वो सब रिजर्वोयर में ही जम जाएगा, मीन्स बैठ जाता है। उस तरह बैठ जाने से जो रिजर्वोयर की नीचे का जो एक्वाटिक लाइफ को बहुत ये खतरा हो जाता है, एक्वाटिक लाइफ को ये तो बहुत प्रॉब्लम बना देते हैं। और थर्ड रीज़न है cause of difficult for migration of fish during the time of spawning. Means इन लोगों के जो ब्रीडिंग जो टाइम होता है तो फिश माइग्रेट करते हैं। फिश मीन्स जैसे जो एक्वाटिक फोना, एक्वाटिक जो एनिमल्स, एक्वाटिक एनिमल्स एक जगह से वो लोग दूर दूर चले जाता है। मीन्स नदी से ही बहुत दूर तक, बहुत किलोमीटर तक दूर में ये लोग ट्रैवलिंग करते हैं। तो उसी तरह ये माइग्रेशन जो होता है, वो माइग्रेशन को ये लोग यही डैम बनाने पर बहुत डिफ़िकल्टी आ जाता है, मीन्स स्टॉप हो जाता है। यही एक रीज़न है। और नेक्स्ट रीज़न होता है it submerge existing vegetation and causes de soil decomposition. और जो एग्जिस्टिंग वेजिटेशन मीन्स जो नदी को रुक मीन्स पानी को बंद करके जो हम लोग डैम बनाया है, उसी कारण से उतनी एरिया जो जहाँ रिजर्वायर है वहाँ की पूरी वेजिटेशन उसी से ख़त्म हो जाता है। मीन्स उसी तरह ये जो एग्जिस्टिंग वेजिटेशन ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद बहुत दिन तक मीन्स फिर कई साल तक ये पानी वहीं पे ही रहता है, तो उसी की सॉइल डिकम्पोजिशन हो जाता है और वहाँ का सॉइल डिग्रेड हो जा रहा है धीरे धीरे। मीन्स पानी में जो नम, न, इसमें ये इस तरह बहुत दिन तक ये पानी है, मीन्स ये डैम के पानी वहाँ रहने से ये सॉइल फिर धीरे डिग्रेड हो जाएगा, उसी की रीज़न हो जाता है। और नेक्स्ट रीज़न है it causes large scale displacement for the local people. और जो, जो एरिया में रिजर्वोयर आया है उसके आसपास में रहने वाले सबको वहाँ से हटाना पड़ता है और इस कारण से जो लोकल पीपल को बहुत नुकसान भी होता है। मीन्स वो लोग जितना दिन से, बहुत साल से, बहुत सा सदियों से मेहनत करके अपना पुराने ज़माने से लोग रहता होगा और अपना घर संपत्ति सब कुछ वहाँ छोड़ के जाना पड़ेगा और ये भी एक बहुत बड़े समस्या आ जाता है। लेकिन जैसे सरकार ने इन लोगों के लिए रिलीफ के लिए दूसरा जगह नहीं तो उसके लिए पैसा ये सब दिया जाता है, लेकिन वो लोग को एक सेंटिमेंट्स बने रहते हैं। मीन्स बचपन से जो यहाँ जहाँ पैदा हुआ है, ब-, हुआ है, बड़ा हो गया है और नहीं तो माँ बाप से बहुत मीन्स बाप दादाओं को ज़माने से एक जगह रहता था, उस जगह घर सब कुछ छोड़कर दूसरा जाना कुछ लोगों के लिए एक सेंटिमेंटल प्रॉब्लम भी हो जाता है। और ऐसे कई रीजंस होता है इस तरह मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट आने में लोगों ने इसको अपोज करते हैं, यही सब रीज़न होता है। तो आप लोग इसका नोट बना दीजिएगा, यही क्वेश्चन है, आ सकते हैं इस तरह क्वेश्चन ज़रूर आएगा। मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को विलेजेस अपोज करता है, इसके कारण क्या है, तो यही रीज़न होता है। और नेक्स्ट और इसी तरह जो अपोज करने के एग्जाम्पल हैं नर्मदा बचाओ आंदोलन, जो नर्मदा नदी में सरदार सरोवर नाम का एक डैम प्रोजेक्ट तैयार किए थे, लेकिन उसके लिए गांव के लोग मीन्स ये नदी के किनारे रहने वाले लोगों ने आ, उसके लिए आंदोलन किया था। और इसी आंदोलन को नर्मदा बचाओ आंदोलन और उसी तरह तहरी डैम, तहरी डैम आने पर भी इसी तरह आंदोलन हुआ था। ये सब इसका एग्जाम्पल है। मीन्स लोगों ने मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को अपोज करते हैं, इसकी एग्जाम्पल हुआ था। और ये नर्मदा बचाओ आंदोलन एंड तहरी डैम आंदोलन। इस तरह जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को भी इसी इस तरह बहुत सारा नुकसान डीमेरिट्स हैं, मेरिट्स भी हैं, मीन्स फ़ायदे भी हैं और डीमेरिट्स भी हैं। तब हमें इससे ये सब प्रॉब्लम से सोल्व होने के लिए एक अच्छा रास्ता होता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। मीन्स हमें मालूम है हमारी फ्रेश वाटर की सबसे अच्छा स्रोत जो होता है रेन वाटर है। तो ये रेन वाटर आज रेन वाटर होता है तो वो पूरे बह के नदी में चले जा रहा है और इसके बाद समुंदर में मिल जाते हैं। उससे हमें कोई फ़ायदा, मतलब नॉर्मल में हमारे लिए कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन हमको इस ये जैसे मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट बनाते हैं तो ऐसे ही इसकी डीमेरिट्स होता है, लेकिन ऐसे कोई डीमेरिट्स नहीं है, लेकिन हमारे काम भी चलेगा उस तरह एक प्रोजेक्ट होता है, नहीं तो एक प्रोग्राम होता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। और ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग मीन्स हमारी बारिश की पानी को हमें स्टोर कर सकते हैं। बारिश की पानी को और स्टोर करने के लिए अलग-अलग रास्ता होता है। पुराने ज़माने के लोग बारिश के समय में आ, खेत में सब गल्स नहीं तो कल्स कहते थे। ये मतलब जैसे छोटे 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 गड्ढा बनाकर छोड़ देते थे और इसके बाद उसी में पानी भर जाता था। वही पानी क्या करेगा, धीरे धीरे नीचे का जो सोइल सोख लेते हैं, सोख लेगा और उस तरह अंडरग्राउंड वाटर जो ऑटोमेटिक रिचार्ज हो सकता था। और यही एक पुराने लोग वही यही, यही काम करते थे और यही एक रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए अच्छा एग्जाम्पल है। और आज हमें मालूम है जितनी बारिश की पानी होता है और उसमें अधिक भाग भी नदी में चले जा रहा है। मीन्स इसका कारण है जितनी खेत सब कम बिल्डिंग बन गया है, मीन्स खेत पूरा भरा भर के, नहीं तो आज खाली ज़मीन सब फिल करके आज जितना कंक्रीट बिल्डिंग हो जाता है, जो बिल्डिंग के ऊपर बारिश हो जाएगा वो एक साथ पानी नीचे आ जाता है, वो एक साथ बह के नदी में चले जा रहा है। और जितना एरिया जो बिल्डिंग कवर हो जाता है और उतनी एरिया का जो नीचे ज़मीन है उसी ज़मीन को पानी सोख लेने नहीं पाता है। अगर हमारे जो बारिश होता है तो पानी खेत में है तो कुछ पानी खेत सोख लेते हैं, मीन्स सोइल सोख लेते हैं और अंडरग्राउंड वाटर उसी से रिचार्ज होता था। लेकिन आज बिल्डिंग, जितना बिल्डिंग हो रहा है उसके अनुसार ये अंडरग्राउंड वाटर रिचार्ज होने की अमाउंट पहले से बहुत कम हो गया है। मीन्स ज़्यादा से ज़्यादा पानी बह के नदी में चले जा रहे हैं। आज इसी कारण से हम लोग सुनते हैं कि बहुत ज़्यादा बाढ़ हो रहा है। इसका भी रीज़न यही होता है, अंडरग्राउंड वाटर रिचार्ज होने के एक अमाउंट पानी ये अंडरग्राउंड वाटर में, मीन्स अंडरग्राउंड हमारे सोइल सोख लेना चाहिए, वो तो प्रोसेसिंग उतना पहले जैसे नहीं चलता है, ये भी एक कारण होगा। और इस तरह जो तब यही पानी सोख लेने नहीं पाते हैं, तब क्या हो रहा है, अंडरग्राउंड वाटर मीन्स हमारी वाटर टेबल को ऑटोमेटिक रिचार्ज होने के अमाउंट बहुत कम है, इसलिए जो बहुत जल्दी बहुत कम पानी सोख लेते हैं ज़मीन, और इसलिए बहुत जल्दी से एक दो महीना, एक महीना बारिश नहीं होगा तो तुरंत पानी ख़त्म हो जाता है, कुआँ में का और जो ट्यूबवेल का पानी सब सूख जाते हैं। और इसी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हमें एक ही रास्ता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए पुराने ज़माने में भी, मतलब आज हमारे ये राजस्थान है, उस तरह कुछ स्टेट में बहुत पहले से लोग एक रूफ टॉप हार्वेस्टिंग नाम का एक सिस्टम चलाते थे। और रूफ टॉप हार्वेस्टिंग मीन्स हमारी घर की जो छत के ऊपर बारिश होता है उसी पानी को हमें एक टैंक में स्टोर कर सकते हैं। यही प्रोसेस को रूफ टॉप हार्वेस्टिंग कहते हैं। राजस्थान की एक गांव में रहने वाले राजस्थान के लोग यही रेन वाटर को स्टोर करके अपनी जो ड्रिंकिंग वाटर की समस्या को सोल्व करते थे। और उन लोग अपने घर में, हो सकता है आंगन में, नहीं तो अंडरग्राउंड में जो टैंक बना देते हैं, एक बहुत बड़ा रूम जैसे एक टैंक बना करके उसी टैंक को ऊपर की छत छत में से पाइप से कनेक्ट कर देते हैं। और उसके बाद जो बारिश होगा पहले वाले पानी को स्टोर नहीं करते हैं, उसी पानी को ऊपर का छत सब साफ करने के लिए यूज़ किया जाएगा। और इसके बाद बाकी जो जितनी पानी आ जाएगा बारिश के द्वारा, वो पूरे पानी को या अंडरग्राउंड टैंक में स्टोर कर देते हैं। और इसके बाद जो बारिश की सीज़न ख़त्म हो जाएगा तो इसी पानी को यूज़ करते हैं उन लोग पीने के लिए। और लेकिन आ, ये तो पुराने ज़माने में सारे घर में यही प्रोसेस चलता था। गांव में कि सारे घर में सब लोग अपने घर में ये अंडरग्राउंड टेबल इसको टंगा कहते थे। जैसे टंगा बना करके वो टंगा में भी पानी भरते थे और उसी पानी को लोग पीने के लिए यूज़ करते थे। और आज ये पानी आज ये रूफटॉप हार्वेस्टिंग मेंटेन करने वाले घर की नंबर बहुत कम हो गया है, क्योंकि जो इंदिरा गांधी कनाल आया है उससे उन लोगों का पानी की प्रॉब्लम बहुत सॉल्व हो गया है। और इस कारण से आज बहुत लोग, बहुत कम लोग यही इन अंडरग्राउंड वाटर टंगास यूज़ करता है। लेकिन आज भी कुछ लोग हैं वो लोग जो यही पानी का मीन्स रेन वाटर की जो फ्रेश वाटर है वही पानी की जो टेस्ट उन लोगों को पसंद नहीं होता है, तो बहुत लोग आज भी उसी पानी को यूज़ करते हैं। और ऐसे वो लोग पुराने जो घर बनाता था उसमें अंडरग्राउंड टैंक के साथ एक रूम भी बना देते थे, जो गर्मी के समय में ये लोगों को आराम से रह सकते हैं। उसके लिए एक अंडरग्राउंड टैंक के साथ अटैच्ड एक रूम भी, मतलब ये टैंक में पानी भरा रहता है तो उसकी पास वाले रूम ठंडा रहता है, और इस कारण से ऐसे रूम भी बना करके आ, बना देते थे। यही रूफटॉप हार्वेस्टिंग हमारे लिए मीन्स इंडिया की अलग अलग स्टेट में ये प्रोसेस चलता है, बेंगलोर में, मैसूर में और इस तरह आ, लेकिन आज तमिलनाडु एक स्टेट होता है फर्स्ट इस तरह रूफ टॉप हार्वेस्टिंग एकदम ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती से कराया जाता है। मतलब सारे घर में अंडरग्राउंड वाटर स्टोर करने के लिए, व्यवस्था बनाने के लिए गवर्नमेंट लोगों को सपोर्ट भी करते हैं और ज़बरदस्ती है यही सबके घर पर ये इस तरह रूफटॉप हार्वेस्टिंग का सिस्टम होना चाहिए। तो फिर इतना इतना है इम्पोर्टेंट इस लेसन का। और इस लेसन के लास्ट में एक पिक्चर दिया है, bamboo drip irrigation. Bamboo drip irrigation means Meghalaya जो स्टेट में लोग हिली रीजन में रहने वाले हैं, वो लोग ऊपर जो हिल हिल पहाड़ के ऊपर से अपने घर में पानी लाने के लिए जो बांस को बांस को काट के उसको पाइप जैसे लगा लगा करके, लंबे पाइप जैसे लगा के एक से दूसरा कनेक्ट करके अपने घर तक वो लोग पानी लाते थे। और ऐसे एक पुराने समय में, ये तो कुछ जगह में हिली रीजन में अभी भी चलता है, बाम्बू ड्रिप इरिगेशन कहते हैं इसको। और इसकी पिक्चर दिया है आप लोग देखिएगा। और उसके साथ साथ में माप भी, मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट इंडिया में कौन कौन सी स्टेट में है, इम्पोर्टेंट कौन कौन सा है, ये भी आप लोग देखिएगा। इसी यही दोनों पिक्चर देखिएगा, उसमें माप इम्पोर्टेंट है और उस तरह जो नोट दिया है नोट को भी आप लोग नोट करके लिखिएगा और यही क्वेश्चंस जैसे हैं और ये क्वेश्चन ज़रूर आ सकते हैं। ओके, इस लेसन को आप लोग एक और रिवाइज करिएगा। धन्यवाद।